यूट्यूब चैनल में एक बार फिर से आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। आप देख रहे हैं Hindustan Ki Jhalak. दोस्तों आज के इस वीडियो में बात करेंगे, यदि आप झारखंड से हैं और आप police verification certificate बनाना चाहते हैं, character certificate बनाना चाहते हैं, तो आप घर बैठे ऑनलाइन बना सकते हैं। कैसे बनाएंगे आज के इस वीडियो में आपको कंप्लीट जानकारी देंगे और लाइव आपको बना करके भी दिखाएंगे। तो चलिए बिना देरी के वीडियो करते हैं फटाफट शुरू। यदि आप इस चैनल में नए, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा सकते हैं और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर सकते हैं ताकि आपको नए नए वीडियो का नोटिफिकेशन मिलते रहे, लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन मिलते रहे। तो चलिए बिना देरी के वीडियो करते हैं शुरू। सबसे पहले आपको अपने लैपटॉप या कंप्यूटर में ब्राउज़र को ओपन कर लेना है और यहाँ पर आपको गूगल सर्च में झारखंड सिटीजन टाइप करके सर्च कर लेना है। तो चलिए यहाँ पर मैं झारखंड सिटीजन टाइप करके सर्च कर लेता हूँ। सर्च करते ही आपको यहाँ पर देखिए पहला वेबसाइट देखने को मिलेगा, झारखंड सिटीजन झारखंड पुलिस। तो इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे उस पर आप क्लिक करेंगे इस प्रकार का वेबसाइट आपके सामने खुल करके आ जाएगा। यहाँ पर दोस्तों आपको साइन इन करने के लिए आपसे यूज़र आईडी और पासवर्ड मांगा जा रहा है। तो देखिए यहाँ पर आपको यूज़र आईडी और यहाँ पर आपको पासवर्ड फिल करना होगा। नीचे आपसे कैप्चा फिल करने के लिए बोला जाएगा। उसके बाद लॉगिन पर क्लिक करना होगा। पहली बार दोस्तों आप character certificate बना रहे हैं, police verification certificate बना रहे हैं, तो आपको यहाँ पर पहले रजिस्टर करना होगा। यहाँ नीचे देखिए if you are first time user, first time user है तो आपको नीचे देखिए ऑप्शन देखने को मिलेगा click here to register yourself का, तो इस पे आपको क्लिक करना होगा। तो चलिए इस पर हम क्लिक कर देंगे। जैसे उस पर आप क्लिक करेंगे इस प्रकार का इंटरफेस आपके सामने खुल करके आ जाएगा। यहाँ पर देखिए आपको व्यक्तिगत विवरण देखने को मिलेगा। यहाँ पर आपको अपना प्रथम नेम फिल करना है, उसके बाद उसके बाद मध्य नेम, उसके बाद आपको अंतिम नेम, मध्य नेम नहीं है तो आपको अंतिम में फिल कर देना है। उसके बाद आपको नीचे लिंक को सेलेक्ट करना होगा, आपका लिंक क्या है उसे सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर साइड में आपको देखिए मोबाइल नंबर फिल करना होगा। उसके बाद नीचे पहचान का प्रकार आपको सेलेक्ट करना होगा। यहाँ पर दोस्तों जिसमें स्टार लगा हुआ है उसको फिल करना अनिवार्य है। तो यहाँ पर पहचान प्रकार में देखिए आधार कार्ड, आयकर यानी पैन कार्ड, उसके बाद देखिए चालक अनुज्ञप्ति, पासपोर्ट, मतदाता कार्ड, राशन कार्ड, इनमें से आपको एक को सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ पर मैं आधार को सेलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद देखिए साइड में आपको यहाँ पर नीचे आयु पैनल देखने को मिल जाएगा। इस पे आपको अपना जन्म तिथि फिल करना है। जैसे आप जन्म तिथि को फिल करेंगे यहाँ पर नीचे देखिए आयु यानी वर्ष महीना जन्म का वर्ष, ये डिटेल्स आपका ऑटोमेटिक फिल हो जाएगा। नीचे आपको पता देखने को मिलेगा। यहाँ पर देखिए अस्थायी पता में जिसमें स्टार लगा हुआ है उसको आपको फिल करना होगा। यहाँ पर देखिए आपको कॉलोनी, इलाका, क्षेत्र, ग्राम, नगर, शहर, तहसील, ब्लॉक या मंडल, वर्तमान पता। यहाँ पर देखिए अस्थाई पता और वर्तमान पता एक ही है, तो यहाँ पर देखिए हाँ ना का ऑप्शन है, एक ही है तो हाँ कर देना है, अलग अलग है तो ना पर आपको टिक कर देना। उसके बाद देखिए यहाँ पर देश आपका सेलेक्ट रहेगा, राज्य को सेलेक्ट करना होगा, जिला को सेलेक्ट करना होगा, पुलिस स्टेशन सेलेक्ट करना होगा। उसके बाद नीचे आपको पिन कोड फिल कर देना है। उसके बाद नीचे देखिए आपको लॉगिन विवरण आपको यहाँ पर फिल करना होगा, लॉगिन आईडी आपको यहाँ पर एक सेलेक्ट करना होगा। उसके बाद पासवर्ड फिल करना होगा, दोबारा यहाँ पर आपको पासवर्ड फिल करना है। यहाँ पर यूज़र आईडी आपको ऐसा बनाना है जो कोई भी ना बनाया हो। उसके बाद यहाँ पर देखिए सुरक्षा प्रश्न को सेलेक्ट करना होगा, उसका उसके बाद उसका आंसर दे करके आपको जोड़े पर क्लिक करना होगा। यहाँ पर आपको दो क्वेश्चन को सेलेक्ट करना होगा, इसमें से देखिए क्लिक करते हैं आपके सामने क्वेश्चन आ जाएगा, उसको सेलेक्ट करके आंसर को फिल करके आपको जोड़े पर क्लिक करना होगा। यहाँ पर आपको दो क्वेश्चन को सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद नीचे आपको देखिए पेश करे का ऑप्शन देखने को मिलेगा, तो पेश करना होगा। यहाँ पर देखिए रिक्त करे का ऑप्शन देखने को मिलेगा, रिक्त करना है, खाली करना है तो रिक्त करे पे क्लिक कर देना है। बंद करना चाहते हैं तो बंद पर क्लिक कर सकते हैं। यहाँ पर आपको सबमिट करना है तो पेश पर पेश करे पर क्लिक करना होगा। तो चलिए यहाँ पर मैं डिटेल सभी को फटाफट फिल कर लेता हूँ, उसके बाद आगे का प्रोसेस आपको करके दिखाता हूँ। यहाँ पर मैं डिटेल्स फिल कर दिया। उसके बाद देखिए यहाँ पर नीचे दो सुरक्षा प्रश्न भी सेलेक्ट कर लिया। उसके बाद पेश करें पर क्लिक कर देंगे। जैसे उस पर क्लिक करेंगे देखिए यहाँ पर कृपया प्रतीक्षा करें, तो यहाँ पर देखिए आपने जो मोबाइल नंबर फिल किया है उस पर एक ओटीपी चला गया होगा, तो यहाँ पर आपको ओटीपी फिल करना होगा। देखिए एक नोटिफिकेशन भी आया, ओके कर देंगे। तो यहाँ पर देखिए ये पासवर्ड सेव करने के लिए बोला जा रहा है, तो यहाँ पर हम पासवर्ड को सेव कर देंगे। सेव करने के बाद यहाँ पर ओटीपी का ऑप्शन आ चुका है, यहाँ पर आपको ओटीपी फिल करना होगा। आपने जो मोबाइल नंबर फिल किया है उस नंबर पर एक ओटीपी आ चुका होगा, तो यहाँ पर मेरा ओटीपी आ चुका है। यहाँ पर मैं ओटीपी को फिल करके सबमिट पर क्लिक कर देंगे। यहाँ पर मैं ओटीपी फिल कर दिया, उसके बाद सबमिट पर क्लिक कर देंगे। सबमिट पर जैसे आप क्लिक करेंगे आपका यहाँ पर लोडिंग लेगा, तो यहाँ पर आपको प्रतीक्षा करना है। यहाँ पर देखिए मेरा ये रजिस्टर सक्सेसफुली हो चुका है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको लॉगिन करना होगा। लॉगिन करने के लिए देखिए मेरा ये यूज़र नेम और पासवर्ड ऑटोमेटिक फिल हो चुका है, क्योंकि मैं सेव कर लिया था यूज़र नेम और पासवर्ड को। यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे मेरा यूज़र नेम फिल हो चुका है और पासवर्ड भी फिल हो चुका है। उसके बाद नीचे आपको कैप्चा फिल करके लॉगिन पर क्लिक करना होगा। तो चलिए यहाँ पर मैं कैप्चा को फिल करके लॉगिन पर क्लिक कर लेता हूँ। यहाँ पर मैं कैप्चा फिल कर दिया, उसके बाद लॉगिन पर क्लिक कर देंगे। जैसे लॉगिन पर क्लिक करेंगे आप झारखंड सिटीजन की वेबसाइट पर लॉगिन हो जाएंगे।
यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे इस प्रकार का इंटरफेस आपके सामने खुल करके आ जाएगा। यहाँ पर आपको कई ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। पहला देखिए शिकायत का है, दूसरा है नागरिक सेवाओं का, तीसरा है नागरिक युक्ति, चौथा स्थिति खोज है, पांचवा देखिए खोई हुई संपत्ति रजिस्टर, उसके बाद देखिए साइट मानचित्र है, अगला है नागरिक की सूचना देखें, उसके बाद है देखें प्राथमिकी, यहाँ से आप अपना केस को भी देख सकते हैं। उसके बाद नागरिक प्रतिक्रिया है, उसके बाद अक्सर पूछे जाने वाले प्रश्न, यहाँ भी आपको देखिए उपलब्ध सेवाएं नीचे देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर देखिए शिकायत, युक्तियाँ, सत्यापन सेवाएं, अनापत्ति प्रमाण पत्र सेवाएं, प्रतिक्रिया और अक्सर पूछे जाने वाले प्रश्न, ये सभी ऑप्शन देखने को मिलेगा। यहाँ पर दोस्तों हमें character certificate बनाना है तो यहाँ पर नागरिक सेवाओं का ऑप्शन देखने को मिलेगा, तो इस पर चले आना है। जैसे उस पर आएंगे देखिए यहाँ पर कई ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएगा। ऑनलाइन पुस्तकालय, घरेलू सहायता सत्यापन, कर्मचारी सत्यापन, देखिए किराएदार या पीजी का सत्यापन अनुरोध, चरित्र प्रमाण पत्र अनुरोध, सी फॉर्म, घटना या प्रदर्शन का अनुरोध, विरोध या हड़ताल का अनुरोध, जुलूस अनुरोध, ऑटोमोबाइल जांच, हमसे संपर्क करें। कई ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पर हमें करेक्टर बनाना है तो देखिए चरित्र प्रमाण पत्र अनुरोध, उस पर आएंगे तो ये नीचे आपको चरित्र प्रमाण पत्र अनुरोध जोड़ें और नीचे चरित्र प्रमाण पत्र अनुरोध के संशोधन दो ऑप्शन देखने को मिलेगा, तो पहला पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे उस पर क्लिक करेंगे इस प्रकार का इंटरफेस आपके सामने खुल करके आ जाएगा। यहाँ पर आपको हाँ पर क्लिक कर देना है। जैसे यहाँ पर क्लिक करेंगे इस प्रकार का इंटरफेस आपके सामने खुल करके आ जाएगा, जो कि आप स्क्रीन में देख पा रहे होंगे। यदि आप झारखंड से हैं तो यहाँ पर आपको देखिए, यदि आप झारखंड के अलावा किसी अन्य राज्य से हैं तो कृपया अपने नज़दीकी पुलिस स्टेशन पर जाकर ऑनलाइन मैनुअल प्रक्रिया आवेदन करें। यदि आप झारखंड के बाहर से हैं तो आपको अपने नज़दीकी थाना में जा कर के आपको आवेदन करना होगा। उसके बाद देखिए आवेदन का विवरण आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पर आपसे देखिए यूआईडी फिल करने के लिए बोला जा रहा है। उसके बाद आपको प्रथम नेम, मध्य नेम, अंतिम नेम, उसके बाद संबंध का प्रकार, फिर रिश्तेदार का नाम, फिर आईडी का प्रकार, फिर आईडी नंबर, ये सभी आपको यहाँ पर फिल करना होगा। जिसमें स्टार लगा हुआ है उसको भरना अनिवार्य है। आप यहाँ पर स्क्रीन में देख पा रहे होंगे। उसके बाद इस साइड में आपको देखने को मिल जाएगा सेवा लागू करने का प्रयोजन किस लिए आप बना रहे हैं, प्राप्त की विधि यहाँ पर आपको सेलेक्ट करना होगा। उसके बाद लिंक सेलेक्ट करना होगा। उसके बाद ईमेल आईडी आप फिल कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर आप मोबाइल नंबर को फिल कर सकते हैं। इसमें स्टार नहीं लगा हुआ है, फिल कर देंगे तो यहाँ पर बेहतर रहेगा। उसके बाद नीचे देखिए आपको या आयु पैनल देखने को मिल जाएगा यहाँ भी। उसके बाद आपको यहाँ पर अपना जन्म तिथि को फिल कर देना है। जैसे आप जन्म तिथि को फिल करेंगे नीचे आपका डिटेल्स ऑटोमेटिक फिल हो जाएगा। उसके बाद नीचे आएंगे स्क्रॉल करते हुए यहाँ पर देखिए आपको आवेदक की फ़ोटो और दस्तावेज अपलोड करें। यहाँ पर आपको आवेदक का फ़ोटो और दस्तावेज को अपलोड करना होगा। अधिकतम फाइल आकार सीमा देखिए 200 केबी, तो यहाँ पर आपको 200 केबी तक का डॉक्यूमेंट्स अपलोड करना होगा। उसके बाद उसके बाद देखिए यहाँ फाइल का नाम, यहाँ पर आपको फाइल का नाम देखने को मिल जाएगा। चूज फाइल पर क्लिक करके आपको अपलोड करना होगा। आप देख पा रहे हैं यहाँ पर तीन ऑप्शन देखने को मिल रहा है, जिसमें स्टार लगा हुआ है, उसको ऑटोमेटिक उसको फिल करना अनिवार्य है। उसके बाद देखिए यहाँ पर फाइल का कार्य है, पहला में देखिए क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको तस्वीर को अपलोड करना होगा, यानी कि आपको यहाँ पर फोटो को अपलोड करना होगा। उसके बाद दूसरा ऑप्शन देखिए दस्तावेज का है, तीसरा ऑप्शन को छोड़ देना क्योंकि इसमें स्टार नहीं लगा हुआ है। उसके बाद देखिए फाइल उप प्रकार, यहाँ उसके बाद देखिए यहाँ पर चुने पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिए प्रत्यक्ष दृश्य, पार्श्व दृश्य, शीर्ष दृश्य, तो यहाँ पर प्रत्यक्ष दृश्य को सेलेक्ट कर लेंगे क्योंकि हमें हाफ फोटो देना है। उसके बाद नीचे दूसरा ऑप्शन में देखिए निवास प्रमाण पत्र, पहचान प्रमाण पत्र, आयु प्रमाण, तो इनमें से आपको एक को सेलेक्ट करना होगा। उसके बाद देखिए तीसरा ऑप्शन में आपको कई ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, इसे आपको छोड़ देना है क्योंकि तीसरा नंबर में स्टार लगा हुआ नहीं है तो इसे हम छोड़ देंगे। तो यहाँ पर दोस्तों आपको जिसमें स्टार लगा हुआ है उसको भरना अनिवार्य है। तो पहला ऑप्शन में दोस्तों आपको एक पासपोर्ट साइज फ़ोटो अपलोड करना होगा और दूसरा में आपको डॉक्यूमेंट्स को अपलोड करना होगा, यानी कि आपको आधार कार्ड को अपलोड करना होगा। साइड में दोस्तों आपको देखिए विवरण देखने को मिलेगा। ऊपर में आप फोटो दे रहे हैं तो फोटो टाइप कर देंगे, दूसरा में आधार दे रहे हैं तो आधार टाइप कर देंगे। उसके बाद नीचे जोड़े का ऑप्शन देखने को मिल रहा है, जोड़े पर क्लिक कर देंगे। यदि सभी को मिटाना है तो साफ पर क्लिक कर देना है। उसके बाद दूसरा ऑप्शन है देखिए पता, वर्तमान पता यहाँ पर आपको अपना फिल करना होगा। वर्तमान पता में यहाँ पर आप जिसमें स्टार लगा हुआ है उसमें आपको डिटेल्स फिल कर देना है। उसके बाद देखिए साइड में आपको उसी प्रकार से डिटेल्स देखने को मिल जाएगा, देश, राज्य, लिंग, पुलिस स्टेशन, इस सभी को फिल करके यहाँ पर जमा करें का ऑप्शन देखने को मिलेगा, तो जमा करें पर क्लिक कर देना है, बाकी ऑप्शन को छोड़ देना है। अगला ऑप्शन है शपथ पत्र, इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे इस पर क्लिक करेंगे देखिए आप किसी भी आपराधिक या देश के किसी भी भाग में रिकॉर्ड आप या आपके परिवार के खिलाफ कोई आपराधिक कार्रवाई है, यदि है तो हाँ कर देना, नहीं तो नहीं पे रख देना है। यदि हाँ विवरण प्रदान करें। नीचे देखिए उपलब्ध कराई गई सभी जानकारी सही है, इस पर आपको टिक करना होगा। यदि आपके पास, यदि आपके ऊपर कोई मुकदमा है, आपराधिक मुकदमा दर्ज है, तो आपको यहाँ पर हाँ पर क्लिक करना होगा। हाँ पर आप जैसे करेंगे देखिए यहाँ पर वर्ग सीमा आपको 500 वर्ड में आपको यहाँ पर टाइप करना होगा। उसके बाद नीचे आपको जमा करें का ऑप्शन देखने को मिल रहा है, इस पर आपको क्लिक कर देना है। तो चलिए यहाँ पर मैं डिटेल्स सभी को फटाफट फिल कर लेता हूँ, उसके बाद आगे का प्रोसेस आपको करके दिखाएंगे। यहाँ पर मैं सभी को फिल कर दिया, उसके बाद जमा करें के ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। उसके बाद यहाँ पर कृपया इंतजार करें, डाटा प्रसंस्करण चल रहा है, तो यहाँ पर मेरा ये डाटा सबमिट हो रहा है, तो यहाँ पर हम वेट करेंगे।
यहाँ पर देखिए मेरा ये सक्सेसफुली आवेदन सबमिट हो चुका है। यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे सबसे ऊपर में आपको देखने को मिल जाएगा सेवा अनुरोध संख्या इतना पंजीकृत किया गया है। डेट भी आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा, समय भी देखने को मिलेगा। प्रिंट के लिए यहाँ क्लिक करें। यहाँ पर आप रिसीविंग को प्रिंट करने के लिए आपको प्रिंट के लिए यहाँ क्लिक करें का ऑप्शन देखने को मिल रहा है, तो इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही उस पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको एक रिसीविंग डाउनलोड हो जाएगा। नीचे आप देख पा रहे होंगे, इसे हम ओपन कर लेंगे। ओपन करते यहाँ पर आवेदक का डिटेल्स देखने को मिल जाएगा, जिसका आप आवेदन किए यहाँ पर डिटेल्स देखने को मिल जाएगा। इसे आप प्रिंट आउट निकाल लेना है। यहाँ पर देखिए इसमें आपको सेवा निवेदक रसीद आपको देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर जिसका आप आवेदन कर रहे हैं यहाँ पर उसका डिटेल्स देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर अनुरोध संख्या भी देखने को मिल जाएगा। इसका आप स्टेटस भी चेक कर सकते हैं। उसके बाद इसे आप प्रिंट आउट करके आपको अपने नज़दीकी थाना में चले जाना है, वहाँ से आपको वेरीफाई करा लेना है। वेरीफाई हो जाने के बाद आपको अपने ज़िला से भी वेरीफाई करा लेना, या तो आपको कुछ दिन वेट करना होगा, ऑटोमेटिक आपका character certificate बन जाएगा, चरित्र प्रमाण पत्र बन जाएगा। यदि आप अपना नज़दीकी थाना पे नहीं जाते हैं तो आपको वहाँ से कुछ दिन के बाद कॉल आएगा, तो आपको वहाँ पर जाना पड़ेगा। यदि आप जल्दी चल जाते हैं तो आपका ये करेक्टर जल्दी बन जाता है। तो इस प्रकार से आप घर बैठे बड़े आसानी से character certificate को बना सकते हैं, चरित्र प्रमाण पत्र को बना सकते हैं, police verification सर्टिफिकेट को बना सकते हैं। उम्मीद है यह वीडियो आपको पसंद आया होगा, साथ ही हेल्पफुल भी लगा होगा। आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं यह वीडियो आपको कैसा लगा। इस वीडियो को बनाने का उद्देश्य है जानकारी प्राप्त करना और कुछ नहीं। अगले वीडियो में दोस्तों मैं आपको इसका स्टेटस चेक करके बताएंगे, इसका character certificate बना या नहीं, police verification सर्टिफिकेट बना है या नहीं। तो आज के लिए इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए वीडियो के साथ। तब तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।